सरकार ने आज एक नड़े लिया कैबिनेट में अभी उसकी पूरी परते आने बाकी हैं और पुरा डिटेल आ जायेगा तो हम फिर से बात करेंगे क्योंकि जानना जरूरी है कि हमारे साथ अच्छा हुआ या भुरा हुआ समझना जरूरी है कि सरकार हम को दे रही है कि किसी और को देने के तयारी कर रही है समझना जरूरी है कि लड़ाई कौन लड़ रहे हैं और प्रचारा कौन हो रहे हैं समझना जरूरी है कि जब NPS इतनी अच्छी थी तो UPS की जरूरत क्यों पड़ी समझना जरूरी है कि अगर NPS से UPS में विकल्ब दे सकते हैं तो OPS का विकल्ब क्यों नहीं OPS से इतना परहेज क्यों अगर वही है अगर वही है तो फिर OPS ही एक बड़ा सवाल है OPS से परहेज क्यों यदि वही है तो पुरा देश समझना चाह रहा है जानना चाह रहा है कि कि हो क्या रहा है देखिए इसकी तीन चाहर परते हैं उसको समझना बहुत जरूरी है कमेटी की रिपोर्ट आई नहीं पब्लिस हुई नहीं सरकार अचानक आती है और UPS नाम भी नाम में तो कमाल है उसमें कोई दो राय नहीं कितना सांदार सांदार नाम यूनिफाइड पिंसन इसकीम तो नहीं पिंसन इसकीम का क्या हूँ पिछले 20 साल से न्यू पिंसन इसकीम की खूबियां बताते बताते सरकारों ने गले फाल दिये अपने और देश का कमचारी OPS मांगते मांगते अपना गला फाल दिये फिर अचानक रिपोर्ट आती समझ में आता या कुछ लोगों से सहमती ले ली गई कि हाँ यही ठीक है दो तीन भी सहे आपको समझ रिपोर्ट आई नहीं कैबिनेट का फैंसला आ गया थोड़ा से गौर करिएगा इस पूरे पिंसन आंदोरन की लड़ाई को अटेवा ए नमोपियस उसके सहयोगी उन्हें इसको दफन हो गए मुर्दे को बाहर निकाले और उसके वाज अंगिनत साथियों ने तन मन धन से इस आंदोरन को सीचा और मुचा किया आज देश का सबसे बड़ा मुद्दा बना जब यह बात मैं कहता हूँ तो तमाम लोग सोचते हैं नहीं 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 अरे आज जो कैविनेट का फैंसल आया है बिना मुद्दा बने नहीं आया है क्यों नहीं आगया पांच में, क्यों नहीं आगया साथ में, क्यों नहीं आगया दस में तमाम बड़े-बड़े संग्ठन, तमाम बड़े-बड़े नेता थे हाइस्बाद को मुझे खुसी है कि इनमोपियस की जो लडाई उनके सहोगी साथियों की जो लडाई है वो आगे बढ़ रही है इसमें कोई दोराई नहीं आप जीत की तरफ हैं इसमें भी कोई दोराई नहीं आप का जो मुद्धा है वो पटली पे आ गया है अब OPS रूपी इस्टेशन तक उसको ले चलना है लेकि सरकार अचानक अचानक के पीछे कारण है लोगसभा का चुनाओ ओट फार OPS की ताकत इंटर्नल रिपोर्ट की बहुमत ना मिलने के पीछे एक बड़ा कारण पुरानी पेंशन की बहाली नहोना या उसका अंदोलन उत्तर प्रदेश से बड़े राज से एक बड़ी हार और सायज यही बहुमत से दूर कर दिया और इसलिए मैं बहुत पहले कहता था प्रचन बहुमत की सरकारे जनता के लिए अच्छी नहीं है सरकारे हों लेकि जनता के कबजे में हों और यह जो संदेश आज का है उसी का है कि जब आप बहुमत पर प्रचंट होते हैं तो आपकी प्रचंट ताना साही होती है और जब तो सरकार जनता की च्छाओं को सोचती है और समझती है तो ब्लोग सबाच चुनाओ के पड़ाम के बाद दिरस बदला है प्रदिस बदला है मैंने कहा टेवाइनेमोपियस मजबूर सरकार से लड़ लिया है तो मजबूर सरकार आज की है इससे लड़ना कोई बहुत बड़ी बात नहीं और साथियों दिग्व्रमित महथ होईएगा तमाम तरह की लोग आएंगे तमाम तरह की बातें करेंगे कोई विभाग में बाटेगा कोई गुट में बाटेगा कोई कुछ बाटेगा ध्यान रखना आपको एक साथ होना है एक साथ रहना अटेवा एनमोपियस ज यह ओर लोगसभा चुनाओ के पड़ाम की वज़ा से सुनवाई सुरू हुई है चाहे अभी तमाम राज्यों में दोजार पांच के चार के पहले का जो मेंटर था उसका सलूसर निकला है फिर लोग सब चुनाव के बाद जिन राज्यों में चुनाव होना था महाराष्टा जहां गोशित नहीं किया गया डर बस हरियाना जहां गोशित किया गया वहां सत्ता रूर्दल का प्रदेश अध्यस कह रहा है चुनाव आगे बढ़ा दिया जाए पिंसन आंदोरन का जी को मैं बधाई देता हूं उन्होंने सिद्धत के साथ, ताकत के साथ, हिम्मत के साथ इस लड़ाई को आगे बढ़ाया है मैं वहागे पूरी टीम को बधाई देता हूं और दोनों राज्यों के चुनाव पराम कें सरकार में बहुत अहाम होंगी और साइद इस सुनाव को कहीं न कहीं दिश्टगत रखते हुए जल्दवाजी में एक फैंसला आता है UPS, NPS, CPS, UPS, क्यों भाई, क्यों परसान है, क्यों हैरान है, अगर सब कुछ यही करना है, तो पुरानी पिंसन से परहेज क्यों और मैं दो-तीन सवाल जिसके लिए मैं स्पसिली आ जाया हूँ, आपके सामने रखना चाहता हूँ, अभी बहुत सारा मने बहले भी कह दिया, कि अभी बहुत सारा डिटेल आना बाकी है, जिसके अध्यन के बाद फिर आपके साथ बात करूँगा, लेकि अभी जो निकल के आय क्या है, मीडिया के माध्यम से, अंशुरोतों के माध्यम से, उस पर मैं बात करना चाहता हूँ, कहा गया है कि बेसिक सेली का 50%, यही तो OPS में भी है, फिर जरूरत क्या पड़े इसकी, पहला सवाल, दूसरा सवाल आया, कैबिनेंट का ब्रीफ करते हुए मंत्री जी ने कहा, NPS वाले भी के लिए खुला बिकल्प है, UPS में जाने का, स्वागत हो गए, आप इतने सहिदे हुए, एक सहिदेता और दिखाए, जब NPS वाला ब्यक्ति के लिए UPS का बिकल्प खुला है, सेम, यही एक काम और आप कर दीजिए, NPS से UPS का बिकल्प दे दीजिए, पूरा देश किलियर कर देगा, ओ क्या मांग रहा है, क्या चाह रहा है, जब NPS से UPS का बिकल्प हो सकता है, तो NPS का OPS में बिकल्प देने में क्या दिक्कत है, और तमाम बड़े-बड़े पत्रकारों ने बात उठाई थी, दूसरा सवाल, क्या इसमें D.A. होगा, अभी हमने कहा कि देखी, बहुत सारी जिजिए आनी बाकी है, क्या इसमें बेता नायुक का लाव मिलेगा, क्या OPS वाली सुभधाएं इसमें हैं या रहेंगी, और फिर रहेंगी तो OPS से परहेज क्यों, उस नाम से परहेज क्यों, और तमाम सवाल लोगों क्या आ रहें, तमाम बातें आ रहें, फिर NPS के तहद 20 सालों का जो हिसाब किताब है, वो क्या होगा, उन पैसों का क्या होगा, क्या ये उसका विकल्प है, या मर्जर है, क्या है, एक बात इसमें मैं खुस हूँ, मैं आहलादित हूँ, प्रसंद हूँ, कि जो, जब हम कहा करते थे, इस देश में 110 परसंद पुरानी प्रिंसन बहाल होगी, तो लोग हसा करते थे, और तमाम संग्जणों के लोग तो संसोधन में ही लगे रहे, आज मुझे इस बात की खुसी है, कि आपके आंदूलन की वज़ा से, जो सुनने को तयार नहीं थे, वो कुछ करने का मन मनाए हैं, यह है, यह आपकी जीत है, और मैं तमाम देश वासियों से, तमाम साथियों से कहना चाहतू हूँ, ब्रहम में नहीं रहिएगा, सब्दों के माया जाल में नहीं जाइएगा, अभी 20 साल NPS की तारीफ हो रही थी, आज से UPS की तारीफ होगी, हम करते हैं जब इतनी ही तारीफ करना है तो UPS की तारीफ कर दyए, 20 साल आप नपर NPS बताए, बहुत अच्छी है, बहुत सांदार, बहुत सांदार, अब OPS की तारीफ, अखिर दिक्कत क्या है, हम तो करतेulator हैं, और हमको लगटा है, कि आप अगर बताएंगे तो तमाम सरे solution हमारा एक छोटा सा करमचारी जो लेक्पाल है जो कानून गो है जो सफाई करमचारी है जो शपराशी है जो इस देश का सिछख है करमचारी है अधिकारी है इस देश का पैरमेड्री जवान है रहें वो भी बता देगा आपके पास तो बड़े-बड़े यंत्र हैं बड़े-बड़े तंत्र हैं बड़े-बड़े मंत्र हैं आप इस बात को ने समझ पारहें एक लाइन आप जो भी कर रहे हैं उसमें यह की लगए एंपियस यूपियस या ओपियस किसी समिच्छा कमेटी की बनाने जूत नहीं पड़े कमेटी यूँ बहुत पैसा खर्चा होता है बहुत पैसा खर्चा होता है अगर सरकार खुले मन से इंटरनेट का जमाना है इतने कह देख नहीं पूछ ले पूरी देश से एंपियस अब तो नाम आया गया ओपियस यूपियस या ओपियस पूरा देश खड़ा हो जाएगा और मैं साथियों से कहना चाहतूं अपने आपको चाहिए क्या और इसका असली संगर्ष किस बन तली चल ला है यह भी आप बताईए कटवती फिर भी कटवती बढ़ाई जाएगी यह क्या है यह इसकी में है अभी आपने 20 साल भी नहीं हुए अभी आप 20 साल भी नहीं हुए आपने एंपियस को डेस्टिमिन में डाल दिया अगर ईखुपशूरत है तो इसका मदलब गई डेस्टिमिन में और मैं बहुत पहले से submerged कहता थे निपियास डेस्टिमिन है आज आपने उसको प्रूव्प कर दिया कि निप्यास डेस्टिमिन है इसलिए 20 साल के कुरे को आपने उठाके किनारे कर दिया और UPS लाए किया गारंटी है कि हो सकता है इन पीएस को बनने बीच साल लगे इसको दसी साल लगे हो सकता है इसकी कितनी दिन चलेगी या कोई और आएगा कोई और नाम दे देगा यह तमाम जो पेंशन के नाम पर आंदूरन दिखाने के लिए कर रहे हैं संजोदनों के लिए लगे रहते हैं वो भी आपको ने नाम दे देंगे फिर इसका भविस्ष क्या है जो सिच्छा कमचारी देश को 20 साल 25 साल देने के बाद इस बुद्रबुन में 20 साल हमारे चले गए अब आने वाले 10 साल और चले जाएंगे मिलेगा क्या उसको क्या मिलेगा कितने दिन तक ये चलता रहेगा मेरा बहुत बिनमन रोध है इधर उधर की बात मत कर एक बात कर अगर आपका मन है आपकी नियती है तो आप इसमें से यू हटाईए और OPS पे आजाईए अन्था आप सोच रहोंगे कि हम एक भ्रमजाल पैदा करेंगे आंधोन को तोड़ेंगे लोगों को भ्रमित करेंगे चुनावी राज्यों के चुनावाह उसका लाव ले लेँगे अईसे ही लोगशभा चुनावक के जश्ट पहले कमेटी बनी थी और आज तक कमेटी का था पता नहीं है कमेटी का चेर्मेन कमेटी के रिजल्ट आने के पहले बता दियें कि अगर लागू होगी तो नागरिकों का नुप्सान है वो चेर्मेन हैं सुधार के और बहुत अस्पष्ठ है इस देश का एक भी सिच्छक्रमचारी इस देश का एक भी पैरामेट्री वो नो NPS, नो CPS, नो UPS अभी आंध्रा माडल की बड़ी चर्चा थी कहां गया आंध्रा माडल क्या है आंध्रा माडल जो माडल लेक चले आये थे वो भूत पूर होके बैठे हैं तो जिस माडल लाने पर खुद भूत पूर हो गए क्या हो माडल सही है क्या हो माडल सही है बड़ चर्चा थी आंध्रा माडल तब भी मेरे पास बहुत फोन मैसे जाया करते थे क्या होगा कैसे होगा आंध्रा माडल क्या है मैंने कहा है एक नाम का दूसरा नाम रख दिया गया नाम बदलने से काम नहीं बदल जाता जो ब्रक्ति का जो चरित रहे वही रहेगा उस system का जो चरित रहे वही रहेगा और लगातां लोग message कर रहे हैं तैयारी करें क्योंकि अटेवा एनमोपियस और उनके सहोगी साथियों की मानता है एक लाइन का हू बहू पुरानी पैंचन हू बहू पुरानी पैंचन ना इस से ज़्यादा ना इस से कम हाँ इसमें कुछ चीजें थोड़ी से एतिहाद भरतनी पड़ेगी देश के जो लोग पुरानी पैंचन से बंचित हैं जो लोग इस आंदोलन को जीतते देखना चाहते हैं जो इस आंदोलन को सफल होते इस देश में देखना चाहते हैं तमाम लोग बड़े बड़े नाम लिख करके अपने बैने टांग करके चल निकले हैं उनका मकसद पेंशन नहीं है पद लोलुपता है उनका मकसद OPS बहाली नहीं बलकि संसोधनकारी है इनसे थोड़ा बचना पड़ेगा आप सवाल करना छोड़ दिये बुद्ध जी भी समाझ कोई बिरती अंदोलन में था अचानक अंदोलन से निकल कर कुछ और बना कर क्या आ कड़ी है क्योंकि चुनाव के समय इनमोपियस उनके सहोगियों के लावा कोई भी दिखाई नहीं पड़ रहा था एक लाइन अगर आपको चिक करना होगा तो चुनावई की दवरान उनके सोचल मीडिया के साइट पे चले जाए कोई सरकार को बचाने की बात कर रहा है कोई संसत को जिताने की बात कर रहा था ओपियस की बात सिर्फ और टेवा इनमोपियस उनके साथ ही लोग चेकर कर您, होशयार बहूर लोग होते है, उस समय सरकार को जatा कर ने वाला लाव लेते हैं और इस समय तमाम समझते करकर के कम चारीों पहरी थाय स्यंगीन ही मजब दो लोगें, सरकार भी और क्रमचारी और हमारा पड़ा लिखा बुद्जी भी गलत फैमी में आट अभी इसी भी अभी तमाम कला जा तक हमारे पास भी तमाम तरक भी तरक लोग आएंगे सर यूपियस तो यूपियस से भी बहुत अच्छा हो गया अरे भाई हम तो कहे रहे हैं हमको पुरानी वाली कम वाली दे दिजे उससे अच्छा क्यों कर रहे हैं तो साथियों आप से मेरा निवेदन है कि इसको आप अध्यन करें आपकी जानकारी हो तो आप मुझे भी बताएं मैं भी अपने अस्तर से पूरी जानकारी लोगा और कल तक बहुत सारी डिटेल आ जाएंगी लेकिन अभी तक का जो अगर यूपियस में 50% बेसिक का तो ओपियस में क्यों नहीं अगर आपको इनपियस प्यारा है यूपियस प्यारा है तो ओपियस से नफरत क्यों यह मेरा सवाल है और अभी सवाल इसके साथ बहुत सथ हैं अभी तमाम टीवी चैनलों के फोन आ रहे थे तमाम पत्रकार साथी यूँ फोन आ रहे थे अपनी पत्रक्रिया हमारी मांग रहे थे मैं एक ही बात बोला है कि अगर वही है तो ओपियस से परहेज क्यों और आप से मैं कहे रहा हूँ आप धीले मत होईएगा आप बटियेगा नहीं इनमो पियस अटेवा और उसके सहोगी संट्रनों का एक बैनर है उसी बैनर पर विस्वास करिएगा अगर यह लडाई यहां तक आई है तो सिवाए उसी बैनर के अलामा किसी कर नहीं बलकि मैं जिम्यदारी साथ कर रहा हूँ कि अंदलों को कम जोर करने की तमाम बैनर बने हैं बन रहें और बनेंगे और अगर एक मुद्ये पर पुरी ताकत के साथ एक दिसा में लडा जाए तो हमको लगता है जैसे पड़ाम आ रहा है आने वाले समय में आप सब की वो सपना जो ओप खुले है क्योंकि गडवन्दन की सरकार है बैसाखी की सरकार है तो धोड़ी ताकत थ्थोड़ी हिम्मत थोड़ा संगर्स और करियेगा और खास करके जिन राज्यों के चुनाव हैं मैं फिर कह रहा हूँ बोड की चोट हेकेल नेता समस्ता है और कुछ नहीं समस्ता नेता को बोड की चोट पड़ेगी और हर्ची तयार है उत्तर प्रदेश की बात को 2005 के पहले का मामला डेड़ साल से चीफ सेगर्टी किया पड़ा था और तमाम संग्धन जब हो गया तो उन्हों का मैंने पत लिख को होता किसी के ना होता और इटेवा सब के लिए लड़ता है और यह पेंशन जो भाली 2005 के पहले हुई है उस सब के लिए हुई है जो लड़ता उसको मिलता है अपि नन मिलता है एक भी भाग में लड़ा तो मिल जा तो दूसरा इसे कैसे संभ़ा सब के लिए लड़ा गया ह और लड़ा जाएगा और मजबूती के साथ लड़ा जाएगा और हम तो कहते हैं थोड़ी और हिम्मत दिखाओ ज्यादा समय के जो होते हैं थोड़ा अपनी ताकत और बढ़ा दीजे बहुत जल ये सपना पूरा होगा जो लोग OPS में आ गए हैं जो लोग OPS पा गए हैं जिनको बोलना चाहिए उन पर तमाम आरोप लगते हैं पत्यारोप लगते हैं मैं आप सबसे कहना चाहता हूँ कि आपके उपर ये बलेम न लगे आप कहो कि हमने जितनी ताकत से लड़ी थी अब पाने के बाद उससे दोगनी ताकत से हम लड़ेंगे और सब के लिए OPS मिल यह आपको करना पड़ेगा और करना चाहिए आपको अनथा जो अचार के समय जो ब्लेम लगा वह आपकर भी लगेगा तो घर नहीं बैठिये सुष्टा यह नहीं संग्ठन के जो गाइड लाइन है उस गाइड लाइन पर चलिए संभोता हम इसको कल और अधियने कर लेंगे अपनी टीम से भी बात करेंगे फिर आपके भी चम्य आएंगे और टीम का अब बस इसकर के इंतिजार भी था मुझे क्योंकि हल्चल के इन सरकार में थी कि कुछ होने वाला है कुछ करने वाले हैं कुछ देने वाले हैं हो रहा है हो जाएगा अभी फैसला आने वाला तमाम सारा इस बाते हो रही थी तो मैं बेट भी कर रहा था कि क्योंकि मैं पूरवा ग्रसित नही पुरी दुनिया के टेरियुनियन का सबसे बड़ा परदर्शन एक अक्टूबर दिल्लिम किया, इसको पुरी दुनिया मानती है, पुरा देश मानता है, और अब तो जब आवहन होगा, उससे भी डेबल होगा, और आप से मेरा निवेदन है, अगर आपको अटेवा एनमोपि के सदस्ता लेने में, उसके संगर्स में, उसके आंदोरन में आने से कोई मना करता है, तो आपका दुस्मन है, क्यों? जिन लोगों को OPS मिलेगी, बढ़ा पेम, उनके साथ OPS रहेगी, ना की गुट, ना की परिशद, ना की महासंग, सिफ रहेगी OPS, तो आप सबसे मेरी ब लोगों तक, हर ग्रूपों तक, हर विभागों तक, हर प्लेट फान पर, सिर्फ सिछक कमचारी नहीं, सामाजिक संग्ठुनों तर पहुंचाओ, क्योंकि लड़ाई पीडियों के, अगर OPS बहा लोता है, तो हमें आपको तो मिलेगी, लेकिन आने वाली पीडियों के लिए और OPS बदल देंगे, तो इधर उधर की बदलने के बजाए, एक बार बदलाओ करिए OPS पर, तो बहुत सारा, क्योंकि काफी टाइम हो गया, लगातार फोन आ रहे थे, मैसे जा रहे थे, क्योंकि बता पाना संभू नहीं था, तो मैंने कहा कि सीधे बात हो जाए, तो अच् आप से फिर निवेदन कर रहा हूं, इन सब के बाद भी आप जहां हैं, इस आंदोलन को मजबूत करिए, इनम OPS उसके सहोगी संठनों को ताकत दीजिए, उत्तर प्रदेश के अंदर सदस्ता अभियान चल लहा है, सहोग अभियान चल लहा है, उत्तर प्रदेश देश का जिम्मेदारी बड़ी होती है, उत्तर प्रदेश देश के तमाम राज्यों से बड़ा है, तो मेरा निवेदन है कि जो लोग अटेवा की सदस्ता सहुप नहीं करें हैं, वो अपने नीरष्ट लोगों से करें, और अधिक सधी लोगों तक आप इस अभियान को ले जाएं, क उसको अपट्री पर ला दिया है, अपट्री पर सरपट दवराते हुए, ओपियस नामक रेलिवे स्टेशन पर पहुंचा देना है, रेलिवे के साथियों से मेरी विशेश अपील है, विभागों में अगर आपको बाट्या जाए, तो आप बटियेगा नहीं, इनम ओपियस आपका पूरे देश के सिच्चकों, कमचारियों, सिंटल, स्टेट, सबका संग्ठन है, सामुईक संग्ठन है, उस पर रहिएगा, रेल अलग लड़ेगा, यही तो हुआ था 2004 से लेकर के 5-7-10 सालों में, अलग-अलग बटा, अलग-अलग क्यों बटा जाता है, अपने फाग-पद, गुटों की सिमाओं से परे होकर के OPS की लड़ाई में, एटेवाइनम OPS के साथ आए, और हम सब जीतेंगे, हरियाडा और महाराष्टे उस कास्मिर के साथ यहों से मैं इस्पसिली कहना चाहता हूं, कि यहां चुनाओं है, आप चुनाओं की ताकत लगा यह मौका है आपके पास, हर यू को OOO में बदल देगा, तो बहुत सारा काफी टाइम भी हो गया है, आप सबको सुक्रिया, धन्यवाद, आप सबने सुना समय दिया, कमेंड किया, और मेरा लाश्ट निवेदन है कि इस वीडियो को अधिक दरती सेर करिए, सब्क्राइब कर यू टूचलों को सब तक पहुंचाइए, जिससे बात ज्यादा ज्यादा पहुंच सके, और कल और सारा डिटेल ले करके फिर बात होगी आप से.